बिस्मिल्ला अर्मान रहिम असलाम लेकिम दोस्तों मैं हम फारुक एमद और आप देख रहे हैं पत्तों की हंटर्स गलब की तरफ से एक नहीं अन्बॉक्सिंग वीडियो दोस्तों आज मारे पास है नुवाविस्टा की लिविया दन पीसर टू एर राइफल यह पीशिपी गन है जी बड़ी मशूर तरीन बहुत आला किसम की और यह नुवाविस्टा की बड़ा अच्छा माडल था अभी भी है वो चल रहा है बहुत काम्या माडल है एच्पी नाइन हंडर्ड है उसको मोडिफाई करके जारा अच्छा बना दी है जो उसमें कमिया थी दूर करके यह बना दी लिविया देन इसमें दो माडल हैंस के एक तो यह राइफल टाइप है और दूसरी है बुल पॉप उसका भी नाम शायद है बेहमोथ बेहमोथ ऐसा कोई नाम है उसका चले खेर उसके बार में भी देखेंगे इन्शालाबाद में तो यह काफी अच्छी गन है लाइट बेट है इसको खोलते हैं और दिखाते हैं आपको इसमें तीन कलर हैं जी वैसे पाकिस्तान में दो ही आए हैं ब्लैक संथैटिक फोजी कलर में और वुड में पाकिस्तान में दो कलर हैं संथैटिक ब्लैक में और वुड में इसकी अन्बॉक्सिंग करते हैं जी पर नहीं मुगवा सका तो आज मैंने अपनी ख्वाइश पूरी की तो अब गोसों से शेयर भी कर रहा है जी हमारी गंग है पर दे इसके साथ ही दो मैगजिन है ठीक है पैक में और एक एलन की है और इसमें तीन ओर रिंग है इसको यहीं रख देते हैं और गंगो बाहर निगाल लेते हैं यह इसके साथ एक बुक है जी लिए दन पीज़े पीस आर टू नौविस्टर जी हमारी गंग बाहर आ चुकी है नौविस्टा लिविया थन दन यह धन जी संथैटिक स्टॉक में है ब्लैक बौट खुबसूर्थ लगरी है पीछी रबरबाट पैह रहे है लाइटवेट सी है बिल्कुल स्टॉक में इसका बिल्कुल लाइटवेट हल्का सा बनाया गया है ये लकडी में भी है, उसका वजन है 3.50 केजी, लेकिन इसका वजन 2.8 पवने 3.25 केजी हैं तकरीब़न, तो मेरे ख्याल में ये बैस्ट है, इसका लाइट पेट है, कैरी करना भी अज़ान है, फील में ले जाना बहुत असान है, बन्दा ठकता नहीं है, तो इसका ये trigger guard plaster का जी trigger इसका metal लगा है ये bolt side action gun है ये इसकी manual safety है ये जी gauge है इसकी एक किस दरफ gauge है इसकी ये जी pressure gauge इसकी ठीक है left side पे और जो है right side पे जी right side पे इसके regulator गेज है और left side पे यह pressure गेज है इसकी ठीक है यह आगे चलेंजी यह इसका cylinder है छोटा सा एक यह cylinder है एक यहाँ इसके नीचे है stock के नीचे cylinder चोटा सा तो यह चोटे दो cylinder है एक सो CCC का यह cylinder है जी और 300 बार तक आप इसको भर सकते हैं और ये तकरीबन 70 प्लस चार्ट देगा आपको ठीक है इसकी इसकी फ़िस एंजी तकरीबन 895 नौसो तक लेकिन अगर आपने 80 ग्रन यूज़ करना है तो इसकी विलास्टी होने चाहिए 860 अगर आप इस पे सेट करके चलाएं इसको तो तकरीबन 80 प्लस चार्ट होंगी इसकी 80 से उपर चली जाएंगी तो बहुत आला कि इसमें की गन है जी यह जी इसमें दो रेल हैं 11 mm की भी है और 22 mm की भी रेल है इसके उपर और 13 एंच की इसके उपर बैरल है जी फूली श्रॉड़ड है जी और इसका आवाज चेक रवाता हूँ लॉक लगा हूँ है तक्रीबन काफी हद तक कामवाद है आपको मैं क्रीब से दिखाता हूँ इसको जी दोस्तों अच्छी तरह आप देखें बहुत यह अच्छी फिन्शिंग बने इसकी बहुत ही खुबसूरत ठीक है यह नीचे उपर से यह बाइपॉल लगाने के लिए 22 mm की रेल इदर लगी हुई एक ठीक है यह सिलिंग लगाने के लिए यह जगा बनी हुई है ठीक है पीछे भी है यह देखें और यह है जी इसकी डीक्यास करने के लिए स्क्रू दिया हुआ है और यहां से जनाब इसकी रेगुलेटर की अज़ेस्मेंट होती है ठीक है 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 मर की एज़ेस्मेंट भी अब यहां से कर सकते हैं पीछे से ठीक है बाहर से हो जाती है इसकी तो बहुत ही खुबसूरत बहुत ही प्यारी लिवेदन पी एसर टू ठीक है जी जी दोस्तों बहुत ही खुबसूरत लाइट पेट और बहुत ही प्यारी गन आपने देखी ये थी हमारी चोटी सी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और शेर जरूर किये जएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किये जएगा किसी भाई को चाहिए हो तो ये मगवा सकता है हमसे वर्सेप में हम अपना नमबर दे दूँगा इसके लावा पैलेट बगारा भी होते हैं हमारे पास स्कोप्स भी हैं आयू ही है इंशालला उनका इर्वियू जल्दी बनाएंगे तो इसे के साथ इजादत चाहेंगे अगले वीडियो तक खुदा आफ पकिस्तन जिन्दबाद